आज हम आपको एक अपरिमेय संख्या वर्गमूल पाँच को संख्या रेखा पर किस तरह से दिखाते हैं वो बताएँगे। तो सबसे पहले हम संख्या रेखा पर एक सेंटीमीटर के हिसाब से पूरा एक संख्या रेखा खींच लेते हैं। वहाँ पर हम देखते हैं कि दो संख्या चलने के बाद नब्बे अंश के कोण पर एक सेंटीमीटर का एक लंब खींच लेते हैं। तो अब हम देखेंगे कि जब ये एक समकोण त्रिभुज बन जाता है, अगर हम इसको इससे मिला देते हैं तो ये एक समकोण त्रिभुज बन जाएगा। समकोण त्रिभुज में ये आधार होगा, ये लंब होगा और ये कर्ण होगा। अब चूँकि इस आधार की लंबाई दो है और लंब की लंबाई अपनी एक है, तो यहाँ पर जो ये अपना कर्ण होगा वो वर्गमूल दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा अपना वर्गमूल चार प्लस एक बराबर आ जाएगा वर्गमूल पाँच। तो हम देखते हैं कि इस हिस्से की लंबाई वर्गमूल पाँच है। तो अब चूंकि जब हम प्रकार का उपयोग करते हैं और केंद्र से लेते हैं तो यहाँ पर हम प्रकार रखेंगे और, और यहाँ पर ये हिस्सा अपना है वर्गमूल पाँच। अब चूंकि एक चाप है तो चाप की लंबाई वर्गमूल पाँच है, तो वो चाप जहाँ तक भी जाएगा वर्गमूल पाँच रहेगा। तो इस चाप को हम इस तरह से खींचते हैं और एक संख्या रेखा पर इस स्थान पर जो ये संख्या आती है वो दूरी है अपनी वर्गमूल पाँच। अब इसको हम चाहें तो ऐसे एक लाइन भी इसके ऊपर खींच सकते हैं ताकि हम बता सकें कि ये वर्गमूल पाँच है। तो जो ये वाला हिस्सा है वो वर्गमूल पाँच रहेगा। और अगर हम यहाँ से दूरी मानते हैं तो इस ओ से लेके इस बिंदु P तक की दूरी वर्गमूल पाँच होती है। तो इसी प्रकार हम और भी संख्याओं को इस तरह से संख्या रेखा पर दिखा सकते हैं।